Rave Party की दीवानगी अब भारत के कई शहरों के युवाओं को अपनी गिरफ्त में ले चुकी है, जिसका चस्का हर दिन बढ़ता ही जा रहा है। इसमें दुनिया भर के अमीर और रईस लोग शामिल होते हैं। लेकिन Rave Party आखिर है क्या और भारत में इसने कैसे अपने पैर पसारे हैं, इस वीडियो में बात करेंगे। रेव पार्टियों में सांपों के जहर वाले ड्रग्स को लेकर फेमस यूट्यूबर Elvish Yadav जेल की सलाखों के पीछे पहुंच गए हैं। नोएडा पुलिस ने Elvish Yadav को रविवार के दिन गिरफ्तार किया और अब वो चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में नोएडा के लुक्सर जेल में बंद है। Elvish Yadav उसी Rave Party की वजह से जेल में गए हैं, जिसका खुलासा पिछले साल नोएडा पुलिस ने नवंबर महीने में किया था। इस Rave Party में न केवल सांपों के जहर वाले ड्रग्स के इस्तेमाल किया जाता था, बल्कि बड़ी संख्या में जहरीले सांप भी बरामद हुए थे। बता दें कि 17 फरवरी को Elvish Yadav ने नोएडा पुलिस पर तंज कसा था। जयपुर से आई एफएसएल रिपोर्ट में पुष्टि भी हुई थी कि जो सैंपल्स भेजे गए थे उनमें कोबरा के करेट प्रजाति वाले सांपों का जहर था। इसके अध्ययन के लिए छह सदस्यीय की टीम बनाई गई। सोशल मीडिया पर वीडियो जारी कर एल्विश ने कहा था कि पुलिस ने सड़क से सपेरों को पकड़ा और उन पर Rave Party में शामिल होने का आरोप लगा दिया। इसके अलावा साल 2021 में इस तरह की Rave Party से ही शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को भी पकड़ा गया था। हालांकि बाद में उन्हें निर्दोष पाया गया। इस तरह वक्त वक्त पर इन पार्टियों में बड़े बड़े नामों के शामिल होने की चर्चाएं तेज होती हैं। वक्त के साथ इनका प्रचलन बढ़ता जा रहा है, जो बड़े शहरों के साथ साथ छोटे शहरों को भी अपनी गिरफ्त में ले रहा है। बहरहाल Elvish Yadav तो अब जेल जा चुके हैं, लेकिन कई लोगों के मन में ये सवाल जरूर है कि आखिर Rave Party क्या होती है और भारत में इसकी शुरुआत कब हुई थी। इस तरह की पार्टियों का चलन सन 1980 में दशक में ग्रेट ब्रिटेन में शुरू हुआ था, जो धीरे धीरे इतना बढ़ गया कि लंदन की रेव पार्टियों ने अधिकांश डांस क्लबों को पीछे छोड़ दिया। इसके बाद डांस क्लबों से निकलकर ये रेव पार्टियां शहर के बाहरी इलाकों, खुले मैदानों में आयोजित की जाने लगी, जिसमें हजारों लोग शामिल होने लगे। इसके बाद धीरे धीरे इन रेव पार्टियों का क्रेज बड़े अमेरिका के शहरों में भी देखा जाने लगा। हालांकि अब तक रेव पार्टियां सिर्फ म्यूजिक और डांस तक सीमित थीं, लेकिन धीरे धीरे इन रेव पार्टियों में कई नए अमेरिकी रेव प्रमोटर जुड़ गए, जिनमें से कई कैरियर अपराधी भी थे, जिन्होंने इस तरह की पार्टियों को कमाई के नजरिए से देखना शुरू कर दिया। अब बात करते हैं कि रेव पार्टियां कैसे नशे का कारोबार बन गईं। धीरे धीरे इन रेव पार्टियों में बढ़ते युवाओं की संख्या को देखते हुए ड्रग्स जैसे नशीले पदार्थों की सप्लाई की जाने लगी और धीरे धीरे ये रेव पार्टियां नशे के कारोबार का ट्रेडमार्क बन गई। साथ ही इनके बदनाम होने की वजह भी यही है। रेव पार्टियों की बढ़ती दीवानगी ने इन्हें दूसरे देशों में भी प्रचलित कर दिया, जिसके बाद दुनिया भर के कई देशों में इस तरह की पार्टियां गुप्त रूप से आयोजित की जाने लगी। अब बात करते हैं कि भारत में इन रेव पार्टियों के चलन की शुरुआत कब हुई। बाकी देशों की तरह ये चलन धीरे धीरे भारत में भी फैला। हालांकि इसका मुख्य केंद्र गोवा माना जाता है।
जहां विदेशी पर्यटकों ने समुद्र के तट को रेव पार्टियों के लिए काफी उपयुक्त जगह पाया, जहां खुले मैदान में इन पार्टियों को आयोजित किया जाने लगा। बेहद तेज म्यूजिक के शोर और इन पार्टियों में आसानी से उपलब्ध होने वाले नशे के चलते रईस परिवार के अधिकतर युवाओं को रेव पार्टियों ने अपनी चकड़ में ले लिया। इसके बाद मुंबई, Delhi, बैंगलोर जैसे बड़े शहरों में भी इन पार्टियों का चलन बढ़ता गया, जो अब देश के छोटे शहरों को भी अपनी गिरफ्त में ले रहा है। हालांकि भारत में इस तरह की रेव पार्टियां बैन हैं, जहां अवैध तरीके से नशे कराए जाते हैं। अगर कोई व्यक्ति इस तरह की पार्टी में जाता है या इसे ऑर्गेनाइज कराता है तो पकड़े जाने पर सजा का भी प्रावधान है। यही वजह है कि देश के अलग-अलग इलाकों में इस तरह की पार्टियों पर नारकोटिक्स विभाग की अक्सर छापेमारी देखी जाती है। बाकी ऐसी ही तमाम बड़ी जानकारियों के लिए देखते रहिए Punjabkesari.com और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।